हेलो गाइस, सो इस वीडियो में हम dasatrue tablet पर डिस्कस करेंगे। dasatrue tablet के uses, dosage, side effect and precautions इस वीडियो में हम देखेंगे। सो गाइस, dasatrue tablet Cipla company का एक ब्रांड प्रोडक्ट है। इसके अंदर मॉलिक्यूल dasatinib प्रेजेंट है और dasatinib tablet 50 mg and 70 mg में मॉलिक्यूल में प्रेजेंट है और दोनों ही 60 टैबलेट की पैकिंग में अवेलेबल है। 50 mg tablet की एमआरपी आपको 6500 रुपीज़ में मिलती है और 70 mg tablet में आपको 8500 रुपीज़ एमआरपी में आती है। सो गाइस, dasatinib tablet एक टारगेटेड थेरेपी मेडिकेशन है और एक टायरोसिन काइनेज इनहिबिटर है जो chronic myelogenous leukemia and acute lymphoblastic leukemia के ट्रीटमेंट में यूज़ करते हैं। chronic myelogenous leukemia एक ब्लड सेल कैंसर है जो बोन मेरो में बनना स्टार्ट होता है और acute lymphoblastic leukemia भी एक ब्लड टाइप कैंसर है जो वाइट ब्लड सेल डब्ल्यूबीसी को अफेक्ट करता है और ये कैंसर नॉर्मली चाइल्डहुड में कॉमन है। dasatinib tablet को स्पेसिफिकली फिलाडेल्फिया क्रोमोसोम पॉजिटिव के ट्रीटमेंट में यूज़ करते हैं। dasatinib tablet को और भी कई टाइप्स के कैंसर ट्रीटमेंट में यूज़ की करते हैं। और अगर हम इसके डोसेज की बात करते हैं तो ये आपको मेडिकल कंडीशन पर डिपेंड करती है, आपको कितना डोज प्रिस्क्राइब किया जाना चाहिए। नॉर्मली इसका recommended daily dose 100 mg orally once daily है और अभी आप डिपेंड करता है पेशेंट की age, weight and type of cancer पर कि आपको 50 mg, 70 mg या 100 mg prescribe करना, करना चाहिए। सो गाइस, dasatinib tablet के साइड इफ़ेक्ट की बात करते हैं तो इसको लेने के बाद आपको मसल्स पेन, मसल्स में दर्द, कमज़ोरी, joint pain, pain burning, tingling in the hand, on the feet, rash, skin redness और स्वेलिंग भी आ सकती है। और अगर हम इस टेबलेट के प्रिकॉशन की बात करते हैं तो आ, इस टेबलेट को आपको पूरी निगलना है, मतलब पूरी स्वालो करना है। इस टेबलेट को ना तोड़ना ही है, ना ही क्रश करना है और ना ही चबाना है। सो गाइस, इसके प्रिकॉशन थे। और अगर हम इसकी बात करें कि इसको कहाँ से लेना चाहिए तो आप ये किसी भी मेडिकल स्टोर पर ले सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखी है मैंने, जिसमें आप Pharmeasy पे जाकर डायरेक्ट इसको परचेस कर सकते हैं। आपको वहाँ पर 20% डिस्काउंट मिल जाएगा विथ फ्री डिलीवरी, आपको घर पर फ्री डिलीवरी हो जाएगी। सो गाइस, इस वीडियो में इतना ही। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.